Hello friends, welcome back to Zaiqua Kitchen. आज हम आपके साथ बहुत ही सिंपल और टेस्टी बेसन के चीले की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं। I hope friends आपको हमारी वीडियो पसंद आएगी तो इसे लाइक कीजिए और अगर आपने अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पहले सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। फ्रेंड्स बहुत ही सिंपल और बहुत ही इंस्टेंट बन जाता है, जिसके लिए हमने बेसन को ले लेना है। तो हमने करीब एक से डेढ़ कप बेसन लिया है। अब इसमें डाल देंगे हम हल्दी पाउडर, नमक, गरम मसाला पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर और बारीक कट की हुई हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। और हमने डाल देना है बारीक कट किया हुआ हरा धनिया। अब इसको पानी डालकर हम अच्छे से घोल रेडी कर लेंगे। फ्रेंड्स जो इसका घोल होगा बहुत ही पतला सा होगा, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, लेकिन थोड़ा गाढ़ा रहे, लेकिन पतला ही रहता है। तो देखिए इस तरीके से हमने इसका घोल बना लिया है। बहुत अच्छे से मिक्स करते हुए करीब एक से एक कप पानी इसमें हमने यूज़ किया है। तो देखिए इस तरीके से हमने इसका घोल बना लिया है। इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर लीजिए। देखिए इतनी पतला सा ये होना चाहिए। फ्रेंड्स गाढ़ा होगा तो ये अच्छे से फैल नहीं पाएगा, तो बहुत अच्छा बनेगा नहीं, तो पतला ही है तो सही है। अब मिक्स करने के बाद इसमें हमने डाल देना है अदरक लहसुन का पेस्ट, फिर उसे भी मिक्स कर लेंगे। अब तवे को हमने गर्म कर लेना है और एक कतरा तेल डालने के बाद इसे हम टिश्यू पेपर की हेल्प से अच्छे से फैला देंगे और फिर उसके ऊपर हमने डाल देना है तेल। करीब एक चम्मच हमने तेल डाल के चारों तरफ अच्छे से इस तरीके से फैला देना है। फ्रेंड्स जो हमने स्टार्टिंग में स्टेप की थी, एक कतरा तेल डाल करके टिश्यू पेपर से फैलाया था, उसकी हेल्प से ये जो हमारा cheela होता है वो नीचे पकड़ता नहीं है, वरना वो ये पकड़ना शुरू कर देता है। तो देखिए अब हमने डाल देना है तवे पर बेसन को, जो हमने बैटर बनाकर रेडी किया था। करीब दो चम्मच हमने इसमें डाल देना है और अच्छे से इसे फैला लेंगे। फ्रेंड्स जो आप पहला वाला बनाएंगे तो उसे छोटा ही बनाइए, तब ये ताकि पता चले कि ये परफेक्ट बन रहा है कि नहीं। पहली ही बार में अगर आप बड़ा बना देंगे तो उसमें थोड़ा सा गड़बड़ हो जाती है कि तवा सही से गर्म हुआ है या जो भी है, तो पहली बार में आप छोटा ट्राई कीजिए। तो देखिए इस तरीके से हमने इसे फोल्ड कर लेना है चारों साइड से। स्टार्टिंग में आप फ्लेम को हाई रखिए, एक मिनट बाद आप फ्लेम को मीडियम कर दीजिए और उसके बाद आप मीडियम फ्लेम पर ही पूरी स्टेप कंप्लीट कर लीजिए। अब इसका हमने थोड़ा सा प्रेस करते हुए कलर चेंज कर लेना है, मतलब बहुत ही लाइट सा ये कलर है। तो देखिए इस तरीके से थोड़ा सा इससे पैचेस आ जाएं, इतनी देर तक हमको इसको प्रेस करते हुए कुक कर लेना है। तो देखिए बहुत ही परफेक्ट और टेस्टी सा ये बनके रेडी हो चुका है। अब हम बारी बारी सभी चीले को बनाकर रेडी कर लेते हैं।
सेम स्टेप हमने करना है, पहले तेल डाल देना है। जब तेल को अच्छे से चारों तरफ फैला लेंगे, एक चम्मच हमने सिर्फ तेल लेना है और फिर उसके बाद जो हमने बेसन है उसको डालेंगे। तो फ्रेंड्स एक हमारा परफेक्ट सा बन चुका है। अब हम बड़ी साइज़ का बना लेते हैं। तो हमने बाउल की हेल्प से इस पर पलटना शुरू कर दिया, क्योंकि स्पून काफ़ी छोटा होता है तो उसकी वजह से जमना शुरू हो जाता है। ये जब हम बारी बारी स्पून डालते हैं थोड़ा टाइम हो जाता है, तो जो फर्स्ट वाला स्टेप होता है वो गाढ़ा होना शुरू हो जाता है। तो इसके लिए आप बड़ा वाला स्पून ले लीजिए, या अगर आपका बाउल छोटा है तो आप उससे डायरेक्ट टर्न कर दीजिए। तो इस तरीके से हमने बारी बारी सभी को बना के रेडी कर लेंगे। बहुत ही परफेक्ट और बहुत ही टेस्टी होता है फ्रेंड्स। जब तक हम cheela बना रहे हैं तब तक आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बारी बारी बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी सा cheela हमने बनाकर रेडी कर लेना है। अब हम बना लेते हैं इसकी चटनी। तो हमने लिया है हरा धनिया, हरी मिर्चें और साथ ही पुदीने के पत्ते। अब इसमें हम डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, चाट मसाला पाउडर एक चम्मच, नमक अपने टेस्ट के हिसाब से, थोड़ा सा पानी डाल के हम इसका अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी सी चटनी बनके इंस्टेंटली रेडी हो चुकी है। देखिए कितनी परफेक्ट सी ये बन गई है। तो अब इसे हम निकाल लेते हैं और गर्मा गर्म चीले को आप इस टेस्टी सी चटनी के साथ सर्व कीजिए। बहुत ही परफेक्ट सा कॉम्बिनेशन होता है, बहुत ही यम्मी और बहुत ही टेस्टी है फ्रेंड्स ये। एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। लंच बॉक्स में भी आप इसे दे सकते हैं बच्चों को, और एक बार ट्राई कीजिए। कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो को फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर दीजिए।